हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे भुने हुए चने के लड्डू, जिन्हें हम सत्तू के लड्डू भी कहते हैं। यह बहुत ही हेल्दी और टेस्टी होते हैं। स्वागत है आपका flavor fusionandcreation में। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। भुने हुए चनू चने के लड्डू बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं दो कप भुने हुए चने। इनको एक मिक्सर जार में डालेंगे और इनका फाइन पाउडर बना लेंगे। ड्राई फ्रूट्स में मैंने यहाँ पर बादाम, काजू और अखरोट लिए हैं। आप अपने मनपसंद के ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। आप एक कढ़ाई लेंगे और उसमें वन फोर्थ कप घी का डालेंगे। यहाँ पर मैंने देसी घी का यूज़ किया है। जब घी गर्म हो जाए तो इसमें हमने ड्राई फ्रूट्स जो है रोस्ट करनी है और गैस की फ्लेम धीमी रखें। ड्राई फ्रूट्स को हमने एक मिनट के लिए रोस्ट करना है। जब यह रोस्ट हो जाए तो इनको एक प्लेट में निकाल लेंगे और ठंडा होने के बाद पीस लेंगे। अब उसी कढ़ाई में वन फोर्थ कप खसखस डालेंगे और खसखस को हमने यहाँ पर आधे मिनट के लिए ही रोस्ट करना है। अब इसमें हम डालेंगे भुने हुए चने का पाउडर। गैस की फ्लेम लो रखेंगे और लो फ्लेम पर ही हमने पाउडर को जो है भूनना है। अब इसमें घी कम लग रहा है तो वन फोर्थ कप और इसमें घी डालेंगे। घी हमने थोड़ा थोड़ा करके इसमें डालना है, तो टोटल इसमें हमारा जो है एक कप घी का लग जाएगा। लो फ्लेम पर ही हमने चने के पाउडर को भूनना है। चने के पाउडर को हमने यहाँ पर ज़्यादा भूनने की आवश्यकता नहीं होती है। अब देखिए इसका रंग जो है हल्का चेंज हो गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे पीसे हुए ड्राई फ्रूट्स, इनको मिक्स करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे गुड़। गुड़ को मैंने यहाँ पर बारीक काटा हुआ है। अगर गुड़ नहीं है तो आप इसमें गुड़ का जो पाउडर होता है वह भी डाल सकते हैं। अब इनको दो मिनट के लिए इस तरह मिक्स करेंगे और देखिए जो है यह चने का पाउडर जो है पूरा अच्छे से इकट्ठा होने लग गया है यह। तो हमारा यह लड्डू बनाने के लिए मिश्रण जो है बिल्कुल तैयार है। अब इसको ठंडा करेंगे और ठंडा होने के बाद अब इसके हम लड्डू बनाएंगे। देखिए लड्डू कितने परफेक्ट बने हैं और यह जितने देखने में अच्छे सुंदर लग रहे हैं उतने ही यह खाने में भी स्वादिष्ट हैं और साथ में हेल्दी भी हैं। और इसी तरह हमने जो है सभी लड्डू बना लेने हैं।
यहाँ पर मैंने सभी लड्डू जो हैं बना लिए हैं। इनको डेकोरेट करने के लिए यहाँ पर मैंने कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल का यूज़ किया है। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी स्वादिष्ट और सेहतमंद भुने हुए चने के लड्डू की रेसिपी। इन्हें बनाना जितना आसान है उतनी ही यह हेल्दी भी है। उम्मीद है आपको यह रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगली बार फिर मिलेंगे एक नई और मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी के साथ। धन्यवाद।